Middle class families and upper middle class families में हम लोग हमेशा ये ट्राइ करते हैं कि कहां थोड़ा money save कर ले और ये थोड़ी थोड़ी savings ही कभी कभी बहुत ज़्यादा काम में आती है ऐसी बहुत सारी habits है जिसे आप अपने kitchen से ही काफी saving कर पाएंगे और ये सभी habits आज में आपके साथ share करूँगी जो कि काफी आसान है आप आसानी से इसे follow कर सकते हैं Hello guys, Namaste and Welcome Back बरतन हमारे रोज ही दूलते हैं दिन में 3-4 बार हम लोग इसे wash करते हैं और देखिए जब हम Vim Bar या फिर कोई भी Rin Bar यूज़ करते हैं किसी भी तरह का जो बार होता है अगर हम यूज़ करते हैं अपने बरतनों को wash कर निकले न तो ऐसे container से यूज़ किए जिसके नीचे से कोई भी holes ना हो और ये नीचे से जाके waste ना हो तो ऐसे container लेंगे तो इसमें अगर पानी भी रहे गया न लेकिन अगर आप ऐसे container यूज़ करेंगे तो ये बिलकुल भी waste नहीं होगा जितना भी इसमें पानी जाता है न ये पानी से ही आपके पूरे की पूरे बरतन wash हो सकते हैं तो ये आप ध्यान रखिए कि इसके नीचे holes ना हो तो आपका जो soap है चाहिए आप विमबा यूज़ करें कुछ भी यूज़ करें ये खराब नहीं होगा वेस्ट नहीं होगा कभी-कभी kitchen से भी थोड़ी smell आती है कभी हम कुछ fry करते हैं कुछ जल जाता है या फिर dustbin वगेरे से ना कभी थोड़ी पहुत smell आती है तो कई सारे लोगों को मैंने दिखाए कि essential oil यूज़ करते हैं ये जो essential oil होता है ना dustbin में आप डालते हैं या फिर kitchen में candle में जलाके यूज़ करते हैं तो ये काफी ज़दा costly आता है अगर आप चेक करेंगे ना तो आपको ये बहुत ही ज़दा costly मिलेंगे तो उससे भी सस्ता एक option बताती हूँ हमारे जो soap के wrappers रहते हैं उसे आप अपने dustbin में डाल दीजें इनको फेकने के बदले आप dustbin का जो garbage bag है ना उसके नीचे डाल दीजें तो dustbin से इसकी काफी दिनों तक इसमें जो खुशबू रहती है वो आप उसको utilize कर सकते हैं dustbin से smell नहीं आएगी और बहुत ही सस्ता सा option है आप अगर बती यूज़ कीज़ें आप अगर बती लगा सकते हैं अपने kitchen में आपने कुछ cooking की है और smell रहे गया है तो आप अगर बती लगा दीजें अपने sink के पास लगा के छोड़ दीजें थोड़ी देर में पूरी की पूरी smell निकल जाएगी और पूरी अगर बती भी आपको use करने की ज़रूत नहीं पड़ेगी अगर बती भी बहुत ज़दा costly नहीं आती है तो आप इसे daily भी use करेंगे तो आपको कोई problem नहीं होगा आप यहाँ पे काफी सारा पैसा अपना save कर सकते हैं essential oils ना कभी-कभी use करने के ठीक है लेकिन daily इसे use करना काफी costly हो जाएगा विम बार्च या दूसरे बार्च के साथ हम लोग कई सारी चीज़े wash करने के लिए हम लोग विम लिक्विट भी use करते हैं जो कि काफी costly होता है और अगर आप इसे directly use करेंगे तो यह बहुत जादा waste हो जाएगा इसमें आप काफी सारा पानी mix करके use कीज़े इसका ratio रखिए 1 is to 10 तो यह काफी दिनों तक चलेगा और आपको महीनों तक इसे खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी मैं हमेशे इसमें काफी सारा पानी mix कर लेती हूँ एक जो खाली bottle आती है न विम liquid की यह विम liquid की bottles आप फेकें मत जब खतम हो जाता है तो आप एक हाथ bottles रख लीजे और फिर आप इसमें ऐसे मिलाके use कर सकते हैं पानी और यह काफी दिनों तक आप इसको use कर पाएंगे और यहाँ भी आपका बहुत सारा पैसा save हो जाएगा soaps और liquid में पैसा save करने के साथ साथ आप अपना cooking के time भी काफी सारा time और money दोनों ही save कर सकते हैं जैसे आप cooker यूज़ कीजे कूकर में हम अलग-अलग separators डाल सकते हैं मैंने तो दो रखे हैं दाल और rice के लिए आप इसमें तीन चार किते भी separators यूज़ कर सकते हैं आप ये जो containers आते हैं आपको आसानी से online बिल जाएंगे या फिर किसी भी आप बर्दन की shop से ले सकते हैं इससे आप काफी सारा gas save कर पाएंगे क्योंकि सारी चीज़ एकी साथ एकी container में बन रही है और आपका time भी बच जाएगा और वो time को आप कहीं और utilize कर सकते हैं ऐसे जो मसाले होते हैं कई बार हम लोग extra लेकर आ जाते हैं और ये अगर आपने room temperature में रख दिया तो कुछ time के बाद ये खराब हो जाएंगे इनमें moisture आ जाता है भले ये आपने pack इसका खोला ना हो ये sealed हो फिर भी ना ये रखे रखे खराब हो जाते हैं तो इन सब जो packets है मसाले के packets हैं इन सबको आप freezer में रखिए मैं यहां पे चने राजमा छोले ये जितने भी extra जो सामान रहता ना मेरे पास मैं सब कुछ इसको freezer में रख देती हूं ना तो इन में कीडे परते हैं और ना ही इसमें आपको कुछ चीज़ें डाल के रखने की ज़रूत हैं जैसे बुंदी वगर है ये भी मैं सूजी बेसन ये सारी चीज़ें ना मैं freezer में रखती हूं तो ये बहुत लंबे time तक महीनों तक ना बिल्कुल भी खराब नहीं होते हैं सूखी लाल मिच अगर आप उपर रख देंगे तो ये पूरी खराब हो जाएगी इसमें कीडे लग क्लीनिंग करेंगे तो हमें obviously दर्वाजा इसका खुला ही रखना पड़ेगा लेकिन आप जब इसको क्लीन कर रहे हैं तब आप इसका जो उपर से स्विच है इसको बन कर दीजे में स्विच तब आप इसकी जो क्लीनिंग है वो स्टार्ट कीज़ें अदरवाइस ये बहुत आप क्लीनिंग करनी है जित्ती भी थोरोली आपको इसको साफ करना है आराम से कीजे इसमें कोई प्रॉप्लम नहीं आएगा लेकिन इसको आप बहुत देर तक ओपन करके मत रखे और करके मत रखे इससे आप चेक करेंगे ना तो आपके जो इलेक्रिक बिल है उसमें काफी की डिफरेंस आपको दिखेगा और आप जब भी फ्रिज को ओपन करते हैं जल्दी से जल्दी बन कीजे आप कुछ सामा निकालने के लिए जैसे हम ओपन करते हैं तो फटाफट से सामा निकाले के जल्दी से आप फ्रिज का जो डोर है वो बन कर दीजे बहुत देर तक फ्र अपने फ्रिज में अगर आप बहुत सारी चीज़ें स्टोर करके रखेंगे जरुत से ज्यादा चीज़ें उसको पुरा स्टाफ कर देंगे तो उससे भी ना इलेक्रिसिटी ज्यादा कंजूम करता है और ऐसे में फ्रिज खराब होने का भी बहुत डर रहता है इससे फिर आपको जगा भी नहीं होगी और आप चेक करते रहिए कि आपने कितना फूड लेफ्ट ओवर फूड आपके जो फ्रिज में रखा हुआ है वो कितने दिनों से रखा हुआ है जितने जल्दी हो सके उसे कंजूम कीजें अपने फ्रिज का टेंपरेचर बाहर के टेंपरेचर के अकॉर्डिंग ही सेट कीजें अगर बहुत ज़्यादा थंडा है तो टेंपरेचर आप कम रख सकते हैं लेफ्ट ओवर फूड के बारे में मैं बात कर रही थी तो अगर आपने लेफ्ट ओवर फूड स्टोर करके रखते हैं तो इसको 24 आवर से ज्यादा मत रखिए और जितना जल्दी हो सके ना इसको कंज्यूम कर लीजे क्योंकि एक तो ये बहुत दिन तक रखा नहीं रहना चाहिए आपके हेल्थ के लिए भी ठीक नहीं है और आपका जो फ्रिज है वो भी स्टाफ होता जाएगा चीज़े इसमें भरती जाएंगी कुछ भी खानी की चीज़ आप फ्रिज से निकालते हैं और आपको उसको री हीट करना है तो आप उसे कुछ देर पहले कम से कम 15-20 मिनट पहले बहा निकालके रखिए तो आप अगर माइक्रोवेव में गरम करेंगे या फिर आप गैस पे गरम करेंगे तो ये जल्दी गरम हो जाएगा अगेन आपका जो माइक्रोवेव का यूसेज है इलेक्रिसिटी बचेगा और आपका गैस भी बचेगा अगर आप गैस पे गरम कर रहे है तो इसे बहा निकालके जरूर रखिए 15-20 मिनट पहले और ऐसे कंटेनर्स यूज कीजिए जो की आप री हीट के लिए और इसमें ही आप स्टोर कर सकें क्योंकि आप बहुत जादा बर्दर निकालेंगे तो आपका जो सोप है वाटर है आपकी एनरजी ये सारी चीज़ें वेस्ट होंगी तो इसलिए कम से कम बर्दर निकालें आप ऐसे बर्दर यूज कीजिए जिसको री हीट के लिए भी हमेशा सबसे पूछ के ही आप खाना बनाईए कि कौन कितना रोटी खाने वाला है या कितना राइस खाने वाला है उससे आप अपने फूट का जो वेस्टेज है उसको आप कंट्रोल कर पाएंगे तो इसमें कोई बुरी बात नहीं है आप जब पूछ लेते हैं किसी से कि आ इससे आपका काफी सारा जो फूट है वो वेस्ट होने से बच जाएगा और एक और चीज से आप अपना फूट वेस्टेज बचा सकते हैं आप इस तरह के जो बाउल रखते हैं अपने ग्रेंस के अंदर तो आप एक ही साइज यूज कीजे उससे आपको अंदाजा आएगा कि डेली आपको कितना राइस या फिर दान लग रहा है या कोई भी ग्रेंसा भी यूज कर रहे हैं तो उससे भी वेस्टेज कम होगा और आपको एक अंदाजा आजाएगा कि इतने में आपका जो लंच का प्रिपरेशन हो सकता है या फिर डिनर का जो खाना है इतनी कॉंट सेव कर सकते हैं और टाइम भी सेव कर सकते हैं लेकिन जब आप कुछ बरतन में बना रहे हैं कडाई में बना रहे हैं तो उस कडाई या जो भी बरतन आप यूज करें उसको ढख के खाना बनाईए और उससे स्लो फ्लेम में बनाईए तो इससे भी आपका गैस पचेगा और खाना जलेगा भी नहीं, दूसरा आपका जो खाना है वो जल्दी बन जाएगा, किसी भी चीज को अगर हम कवर करके बनाते हैं, तो वो जल्दी कुक हो जाता है, बहुत सारे ओईली बर्तन होते हैं, जिनको दोनी के लिए काफी सारा हमको स्क्राबिंग करनी पड़ती है, करम पानी डाल दीजे, करम पानी से पूरा ओईल पूरी गंदगी निकल जाएगी, और आपको कम से कम मैनत करनी पड़ेगी, कम से कम स्क्रब करना पड़ेगा, अगर बहुत जादा गंदा नहीं है, तो आपसे साबुन डाल के भी बिना स्क्रब किये भी वाश कर पाएंगे जैसे ये पैन है, तो थोड़ा सा गंदा है, तो इसे स्क्रब करना ही पड़ेगा, लेकिन बहुत ही थोड़े से सोप में ये साफ हो जाएगा, बहुत जादा स्क्रबिंग भी नहीं लगेगी, टाइम भी आपका यहाँ पर बच जाएगा, तो अगर बहुत जादा गंदे बर्तन है तो सबसे पहले उसमें आप गरम पानी डालिए क्योंकि उसको बहुत जादा स्क्रब करके अपना टाइम वेस्ट करके कोई मतलब नहीं है गरम पानी से उसका जो ऑईल है गंदगी है सब की सब बिल्कुल आसानी से निकल जाएगी जैसे हम अपनी दूसरी खानी की चीज़ें स्टोर करते हैं ताकि लंबे समय तक चल सके ऐसे वेजिटेबल लेटेस वगेरे बहुत ज़दा कॉसली आते हैं तो इनको भी ठीक से स्टोर कीजिए जो आपने इन में पैसे इन्वेस्ट किये हैं वो वेस्ट ना जाए इनको आप जैसे अगर आप ये बचके हैं तो ऐसे इनको नैपकिन में आप अच्छे से कवर कर लीजे जो आप बाउल में रख रहे हैं नीचे भी आप ऐसे नैपकिन लगाए और उपर से भी नैपकिन स से कवर कर दीजे और फिर उसके बाद आप इसे सिल्वर फॉइल से कवर करके आप फ्रिज में रख सकते हैं तो यह अराम से फोर टू फाइब देस यह चल जाएंगे फ्रेश रहेंगे लेकिन ट्राइ कीजे कि आप जल्दी से जल्दी कंजिम से कर लें तो बाकी चीजों की त सो डैड आपका जो पैसा है वह भी वेस्ट ना हो तो इनको स्टोर करने के लिए मैंने एक प्लास्टिक कंटेनर लिया है और उपर और नीचे दोनों साइट से मैंने नैपकिन लगा दिया है नैपकिन आप सिंगल सिंगली रखे डबल नैपकिन मत लीजे और इस पे न I hope आपको मेरी दिखाई गई सभी टिप्स यूस्फुल लगती होगी कौन सी आपको सबसे ज़्यादा पस्तना ही मुझे कमेंट करके ज़रू बताइए और वीडियो को यहां तक देखने के लिए थैंक यू सो मच